वेलकम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ITI Tuition में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं ITI 2nd year के एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के क्वेश्चन पेपर की। तो यह क्वेश्चन पेपर जो है 17 जनवरी 2022 का क्वेश्चन पेपर है। तो अगर आपने एग्ज़ाम दिया है तो आप सभी जो है वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और साथ ही साथ जिन जिनका पेपर अभी तक जो है नहीं हुआ है वे सभी इस वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि यही सभी क्वेश्चन जो है आपसे एग्जाम में जो है बार बार आ रहे हैं। तो सभी क्वेश्चन को रट लीजिएगा, क्योंकि यही क्वेश्चन आपके भी एग्जाम में आने वाले हैं। तो वीडियो को चलिए स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिए और एक बार जो है प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक करिए। वहाँ पर जो है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के सारे जो है वीडियो अपलोड किए गए हैं, जिसका लिंक आप सभी को जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन पूछा गया है, An important aspect of being a successful entrepreneurship, यानी कि एक सफल उद्यमी होने का जो है महत्वपूर्ण पहलू क्या होता है? समाज की सेवा करना या पैसा कमाना या फिर एक उद्यमी मानसिकता को बनाए रखना या फिर जितना हो संभव हो सके उतना जो है बाजारों में विस्तार करना। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर था ऑप्शन नंबर डी, यानी कि चौथा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया है। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया, जब हम अपने कार्यस्थल के लोगों या सत्ता में बैठे लोगों से बात करते हैं तो हमें जो है क्या करना चाहिए? तो यहाँ पर देखिए इसका करेक्ट आंसर है, आप सभी को जो है ध्यान से बोलना चाहिए और हमारे शब्दों के चयन में सम्मान दिखाना चाहिए, यानी कि जो भी शब्द आप सभी बोलें वे जो है एकदम सटीक होना चाहिए और स्पष्ट होना चाहिए। तो इसलिए जो है राइट आंसर इसका है ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन देखिए पूछा गया है यहाँ पर, जब हम अपने एंड्रॉयड स्मार्टफोन से कंप्यूटर पर फोटो या वीडियो को जो है बड़ी स्क्रीन पर देखने के लिए साझा करते हैं तो हमें होते हैं, यानी कि आप सभी जो है कोई भी छोटा आपका मोबाइल है और उस वीडियो को जो है आप बड़ी स्क्रीन में देखना चाहते हैं तो आप कैसे देख पाएंगे? स्क्रीन मिररिंग करके, जूमिंग करके, टेलीकास्टिंग करके या फिर मीडिया जूमिंग करके। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर इसका है ऑप्शन नंबर ए है, स्क्रीन मिररिंग के माध्यम से जो है आप सभी ऐसा कर सकते हैं, छोटी स्क्रीन को जो है बड़ी स्क्रीन में कन्वर्ट कर सकते हैं और उसको यहाँ पर वीडियो और फोटो को देख सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर चौथा पूछा गया है, प्रश्न पूछने या उत्तर देने से पहले वक्ता पर ध्यान देना, बाधित न करना, समझने के लिए समय निकालना, ये सभी जो है क्या होता है? व्याख्यान होता है या पैसिव लिस्टिंग होता है या एक्सेप्टिंग होता है या एक्टिव लिस्टिंग होता है। तो ये जो है किसके अंतर्गत आता है? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर इसका है ऑप्शन नंबर फोर है यहाँ पर राइट आंसर, यहाँ पर सक्रिय सुनना। क्वेश्चन नंबर पांचवा पूछा गया है, दिए गए विकल्पों में से पेशेवर नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म की जो है पहचान करना है। लिंक्डइन, व्हाट्सएप, स्नैपचैट या फेसबुक। तो यहाँ पर पेशेवर नेटवर्क इनमें से कौन सा है? तो ये है ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर छठा पूछा गया है, किसी व्यक्ति की भावनाओं को ठीक से समझने और प्रतिबंधित करने की क्षमता को जो है क्या कहते हैं? विभाजित व्यक्तित्व, कृत्रिम बुद्धि, भावनात्मक खुफिया या फिर खुफिया इंटेलिजेंस। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, इसे जो है इमोशनल इंटेलिजेंस कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सातवां यहाँ पर पूछा गया है, इनमें से कौन सा इंटीरियर डिजाइनों के लिए आईटीआई के बाद प्रवेश स्तर की नौकरी नहीं है? स्पेशलिस्ट की नौकरी यानी कि विशेषज्ञ, इंटर्न की जॉब या फिर जूनियर इंटीरियर डिजाइन या डिजाइन सहायक। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर आठवां क्वेश्चन पूछा गया है, कारखाना अधिनियम जो है कब पेश किया गया था, यानी कि फैक्ट्री एक्ट जो है कब पेश किया गया था? उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ उनचास या उन्नीस सौ पचास। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, उन्नीस सौ अड़तालीस में जो है इसको पेश किया गया था। क्वेश्चन नंबर नौवां पूछा गया है, बी आई एस का पूरा नाम पूछा गया है, यानी कि बी आई एस स्टैंड फॉर. तो इसका पूरा नाम होता है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। तो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड यहाँ पर है, ऑप्शन नंबर ए में है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दसवां पूछा गया है, हम इमोजी का उपयोग तब करते हैं, हम इमोजी का उपयोग जो है कब करते हैं? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड है, जब अपनी भावनाओं को जो है व्यक्त किया जाता है तो इमोजी के माध्यम से किया जाता है, जैसे सैड इमोजी या फिर हैप्पी इमोजी का यूज कर सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, ग्यारह पूछा गया है, ग्राहकों में अपने उत्पादन की पहचान बढ़ाने के लिए हमें क्या करना चाहिए? तो उत्पादन की पहचान को बढ़ाने के लिए हमें क्या करना चाहिए? कर्मचारियों को कर्मचारियों को सुविधा देनी चाहिए, प्रभावी कस्टमर केयर का सहारा लेना चाहिए, या फिर अधिक से अधिक प्रचार करना चाहिए, या प्रतियोगी की पहचान करनी चाहिए। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है, अधिक से अधिक जो है आप सभी को प्रचार करना चाहिए, यानी कि एडवर्टाइजमेंट करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर बारह है, बहुत कम मेमोरी को क्या कहते हैं? यानी कि किस मेमोरी की क्षमता जो है सबसे कम होती है, रैम की, रोम की, कैश मेमोरी या फिर वर्चुअल मेमोरी। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, कैश मेमोरी। क्वेश्चन नंबर तेरह है, there dash famous mountain dash benches in in India. तो यहाँ पर जो फिलअप करना है आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पर फिलअप करना है ऑप्शन नंबर बी, आर और एंड, आर और एंड यहाँ पर फिलअप करना है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौदह पूछा गया है, आईएसओ का जो है पूरा नाम पूछा गया है। तो आईएसओ का जो पूरा नाम होता है यहाँ पर करेक्ट आंसर है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन, यानी कि डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, पंद्रह पूछा गया आदत बनने में कितने दिन लगते हैं? आदत बनने में कितने दिन लगते हैं? दस दिन, ग्यारह दिन, पंद्रह दिन, इक्कीस दिन। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर है डी, इक्कीस दिन लगते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है, सोशल मीडिया में हमें अपनी भावनाओं और भावनाओं को व्यक्त करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? तो यहाँ पर किसका उपयोग किया जाता है? इमोजी का यूज कर किया जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। सत्रह नंबर का है, माउस के दो बटनों के बीच स्थित व्हील का प्रयोग जो है किया जाता है सेलेक्ट आइटम को क्लिक करने के लिए, शट डाउन करने के लिए, या पेज को पेज पर क्लिक करने के लिए। तो जो व्हील होता है इसका प्रयोग जो है पेज को अप और डाउन करने के लिए किया जाता है। तो इसलिए जो है राइट आंसर इनमें से कोई नहीं होगा।
क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, इंटरनेट पर किसी व्यक्ति के बारे में सब कुछ जैसे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर प्रोफाइल को जो है क्या कहते हैं? नेटवर्किंग, इकोसिस्टम या सोशल मीडिया या फिर ऑनलाइन प्रोफाइल। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर उन्नीस है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। तो यहाँ पर देखिए क्या भरा जाएगा, बॉक्सेस को भरा जाएगा, यानी कि यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, गुणवत्ता प्रबंधन प्रणाली समस्या समाधान के लिए कुछ उपकरणों का उपयोग करती है, निम्नलिखित में से कौन उनमें से नहीं है? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है बीस का वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि थर्ड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आज की डेट में जो है किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो उम्मीद है आपने जो है सारे क्वेश्चन देखे होंगे। तो वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.